नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Tata Motors के बारे में, जो एक लीडिंग ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर है इंडिया में। हम इस video में Tata Motors के फंडामेंटल और Technical Analysis करेंगे ताकि आपको एक क्लियर पिक्चर मिल सके कि ये स्टॉक कैसा परफॉर्म कर रहा है और फ्यूचर में कैसा परफॉर्म करेगा। video शुरू होने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ क्लियर कर देता हूँ। stock market इन्वेस्टमेंट्स के साथ हमेशा रिस्क होता है। जो इन्फॉर्मेशन हम शेयर करेंगे वो जनरल है और आपके फाइनेंशियल गोल से मैच नहीं भी कर सकता। अपने इन्वेस्टमेंट डिसीजंस लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट जरूर करें। हम इस कंटेंट की एक्यूरेसी और आपके इन्वेस्टमेंट्स के रिजल्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है। सो, सबसे पहले Company Overview के ऊपर बात करते हैं। Tata Motors limited Tata group का एक हिस्सा है जो 1945 में इस्टेब्लिश्ड हुई थी। ये company passenger vehicles, commercial vehicles और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स मैन्युफैक्चर करती है। Tata Motors सिर्फ इंडिया में नहीं बल्कि ग्लोबली भी काफ़ी पॉपुलर है। तो ये था एक छोटा सा Company Overview. तो अब बात करते हैं Fundamental Analysis की। सो नंबर वन पर हम बात करेंगे रेवेन्यू ग्रोथ के ऊपर। Tata Motors का revenue quarter one F Y twenty five में two point five percent year over year से इंक्रीज हुआ है। रिसेंटली क्वार्टरली अर्निंग्स रिपोर्ट में one point twenty trillion I N R का रेवेन्यू था। सो नंबर टू पर बात करते हैं प्रॉफिट मार्जिन की। ऑपरेटिंग मार्जिन 9.32% है और प्रॉफिट मार्जिन 7.07% है। ये मार्जिन इंडस्ट्री के एवरेज से बेटर है, जो स्ट्रॉन्ग प्रॉफिटेबिलिटी इंडिकेट करता है। सो नंबर थ्री पर बात करते हैं अर्निंग्स की। लास्ट क्वार्टर में अर्निंग्स 45.46 पर शेयर थी, जो एस्टिमेट से 137.76% ज़्यादा थी। एनालिस्ट का प्रिडिक्ट करना है कि नेक्स्ट क्वार्टर में 16.92 पर शेयर अर्निंग्स हो सकती है। सो नंबर फोर पर बात करते हैं डेप्ट एंड कैश फ्लो की। सो कंपनी का डेप्ट टू इक्विटी रेशियो 112.15 है, लेकिन कंपनी के पास स्ट्रॉन्ग कैश रिजर्व है जो हाई डेप्ट को मिटिगेट करता है। ओके, नंबर फाइव पर ग्रोथ प्रोस्पेक्ट के ऊपर बात करते हैं। Tata Motors ने ईवी मार्केट में एग्रेसिवली इन्वेस्ट किया है। टाटा नेक्सॉन ईवी काफ़ी पॉपुलर है और कंपनी का एम है कि 2025 तक अपने ईवी पोर्टफोलियो को और एक्सपेंड करना। इससे कंपनी को आने वाले टाइम पे और भी ग्रोथ मिलेगा। ओके, अब बात करते हैं Technical Analysis की। ओके, नंबर वन पर बात करते हैं प्राइस ट्रेंड्स की। Tata Motors का करंट स्टॉक प्राइस 990.80 रुपीस है, जो ईयर टू डेट 25.32% से इंक्रीज हुआ है। स्टॉक ने मार्च 2024 में अपना ऑल टाइम हाई 1065.60 टच किया था। ओके, नंबर टू पर बात करते हैं सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लाइन की। अगर करंट रेजिस्टेंस लेवल की बात करें तो 1029 पर एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लाइन है और अगर सपोर्ट लाइन की बात करें तो 900 पर एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लाइन बनता है। स्टॉक ने रेजिस्टेंस लाइन को दो बार टच किया है, indicating strong resistance around previous high. So number three पे बात करते हैं टेक्निकल इंडिकेटर्स की। टेक्निकल इंडिकेटर्स की बात करें तो moving averages upward trend show कर रहा है। इसका मतलब मार्केट बुलिश सेंटीमेंट को शो कर रहा है। अगर हम Price Prediction की बात करें तो ये स्टॉक 1020 टू 1050 तक जा सकता है 2024 में।
और अगर long term investment point of view से देखा जाए तो 2025 में 1300 टू 1400 तक इसकी प्राइस हो सकती है। तो दोस्तों, Tata Motors का ओवरऑल एनालिसिस पॉजिटिव लगता है, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, रेवेन्यू ग्रोथ और प्रॉफिटेबिलिटी इंप्रेसिव है और टेक्निकल इंडिकेटर भी बुलिश सेंटीमेंट शो कर रहा है। लेकिन हाई डेप्ट और मार्केट कंपटीशन को ध्यान में रखते हुए इन्वेस्टमेंट डिसीजंस लेनी चाहिए। Tata Motors का स्टॉक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए शुक्रिया। याद रखें, stock market इन्वेस्टमेंट्स के साथ हमेशा रिस्क होता है। इन्वेस्टमेंट डिसीजंस लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर कंसल्ट करें। हम इस कंटेंट की रिजल्ट्स के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है।